कब आये तुम अभी एभी क्या वा मुंग की उतरा वाई सुसर तो ठीक है ना हां हो तो ठीक है अनला का शुकर है लेकिन इस्पताल में बहुत बदमस्गी हुई है क्यों क्या हो अभी ने जो हमें पैसे दिये थे ना हां वो उनकी कुल जमा पूंजी थी तो तो क्या हस्पताल वालों ने पैसे मांगे ऑपरेशन की जो कि हमारे पास थे ही नहीं उस पर लुबना ने मुझे और तबस्टम को सब के सामने बहुत बाते सुने उसे अकबर एक बात है तुम्हारी चोटी सानी जो है ना आफट की परकाला है जबान जो है ना उसकी कहजी की तरह चलती है और जब उसकी जबान चल रही थी ना तो उसी वक्त उल्टे हाथ का थपड़ लगाना था तुने गलती हमारी है जिसके पैसे थे वक्त पढ़ने पर उसी को नहीं है अरे सामिया और लुबना की शोहर तो बहुत पैसे वाले हैं और घर के दमाद भी है और लो मेरा कोई फर्ज में बनता क्या है लोग जोरू के गुलाम होते हैं लेकिन भीया तुम तो उनसे दो हाथ बढ़के हो तुम तो सुस्रार के गुलाम हो अमा बस कर दो ऐसी बाते मत करो मेरा दिल जलाने की जूरुब नहीं है अगर आज मेरे पास चार पैसे होते ना तो किसी की भी हिम्मद ने थी बाते सुनाने की मैं जा रहा हूँ सुने मुल दुबारा शहजादी के बाप से बात करते हैं जमाने भर की मुश्किले और जिल्लते उठाने के लिए क्या मेरा अबर ही बचा है कि अब फुरकान के दिल में कभी हमारे लिए तो इतनी महबद नहीं जागी जितनी सुसर के लिए जाग गई है मतलब पूरी रात हस्पताल में उसने गुजार दिया प्रिसुसर के लिए मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि इन दोनों भेनों ने हमारे लड़कों को कौन सी गीदर सिंगी सुंगाई है जो उनके आगे पीछे दुमहलाते गुमते परते है ये वोही गीदर सिंगी है जो किसी वक्त उमने इसको सुंगाई थी और जिसका असर अभी तक पाए क्या होगी अम्मी आपको ये को मौका ऐसी बाते करने को तारीख दोहरा रही है अपने आपको जब इसके अबबा बिमार थे तुम सारी सारी रात हस्पताल में गुजार दे ते तुम इसे माँ से जुदा करके अधराबास से कराची ले हैं आज वो ही कुछ तुमारे बेटे कर रहे हैं बात सुने आप मुझे बद्वाइं दे रही हैं तुम किसी बद्वा से कम नहीं हो आप देख रहे हैं इंको किस कदर मेरे लिए नहोंने अपने दिल में जहर भरा हुआ है रस कर दें आप दुनों क्या मस्टे आप दुनों के साथ अभी वक्त नहीं ऐसी बाते करनेगा और तुम तुम्हें कितने नवाफिल का सबाब मिलता है जवाब दे कर जूरी हर बाद कर जवाब देना वसीम आज मुझे रहस्पताल लेकर जाना तुम्हें चीर जीर कर जवाब दुम्हें कर जवाब दुम्हें